नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया गया और एक वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। तो दोस्तों, इंटरनेशनल बॉर्डर सीरीज चल रहा था, इस सीरीज़ का पांचवा वीडियो है ये। पिछले वीडियोस में हमने ब्लैक सी के बारे में पढ़े थे, एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में ब्लैक सी के बारे में क्या-क्या इन्फॉर्मेशन आपको मालूम होना चाहिए वो सब हमने बताया था। इससे पहले हमने मेडिटेरेनियन सी कवर किए थे। अब आ रही है दोस्तों कैस्पियन सी। इस वीडियो में हम देखेंगे कैस्पियन सी के बॉर्डरिंग कंट्रीज कौन-कौन सा है, इसकी ज्योग्राफिकल पोजीशन जो है कितना इंपॉर्टेंट है बॉर्डरिंग कंट्रीज के लिए, और कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करेंगे। तो दोस्तों आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हो ज्वाइन बटन दबा के। मैक्सिमम वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, आप कितना लाइक करोगे उतना यूट्यूब हमारे वीडियोस को रिकमेंड करेंगे। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं Caspian Sea. Caspian Sea is the world's largest inland body of water, variously classed as the world's largest lake और ए फुल फ्लेज्ड सी। तो दोस्तों कैस्पियन सी दुनिया का सबसे बड़ा इनलैंड बॉडी ऑफ वाटर है। इनलैंड बॉडी ऑफ वाटर का मतलब होता है इसके चारों तरफ लैंड है, राइट, इसलिए इसको इनलैंड बॉडी ऑफ वाटर बोलते हैं। Variously classed as the world's largest lake. वैसे दोस्तों आप लोगों ने पढ़ा होगा दुनिया का सबसे बड़ा लेक जो है कैस्पियन सी है। कैस्पियन सी को लेक भी बोलते हैं, सी भी बोलते हैं। इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, इसकी वजहें हैं। As an endorheic basin it lies between Europe and Asia. Endorheic basin, endorheic basin का मतलब क्या होता है आपको मैं एक बार मैप दिखा देता हूं दोस्तों। ये आपको कैस्पियन सी दिख रहा है इधर। तो कैस्पियन सी की जो पानी है ये बाहर कहीं नहीं जा रहा है, आप देख सकते हो कहीं और ड्रेन नहीं हो रहा है। वैसे ब्लैक सी हमने जब डिस्कस किया था हमें पता था कि ब्लैक सी जो है सी ऑफ मरमरस से मेडिटेरेनियन सी में जाके ड्रेन होता था, पर कैस्पियन सी जो है इसकी पानी कहीं और नहीं जा रहा है। इस तरह की जो बेसिन्स को एंडोरहिक बेसिन्स बोलते हैं, राइट। अब east of the Caucasus, Caucasus मतलब क्या है दोस्तों, एक मिनट दिखा देता हूं आपको मैं। ये कैस्पियन सी है और ये ब्लैक सी है। आपको इसके बीच में जो एरिया है ना दोस्तों, ये Black Sea and Caspian Sea के बीच में ये जो एरिया है, इस एरिया को कॉकेसस बोलते हैं। इधर कॉकेसस माउंटेन रेंज भी है। तो आपसे कोई पूछे कोई एग्जामिनेशन में कॉकेसस एरिया कौन सा है तो आप बता सकते हो the area between Black Sea and Caspian Sea. अब west of the broad steppe of Central Asia. तो सेंट्रल एशिया का, सेंट्रल एशिया आपको इधर दिख रहा है, सेंट्रल एशिया का ब्रॉड स्टेपी जो है एक ज्योग्राफिकल एरिया है स्टेपी। स्टेपी का वेस्टर्न साइड में आपको दिख रहा है, ये सेंट्रल एशिया, तुर्कमेनिस्तान जो दिख रहा है, कजाकिस्तान जो दिख रहा है, ये सब सेंट्रल एशिया में आता है। South of the fertile plains of Russia, Russia country का सदर्न साइड में जो प्लेन्स है ये कैस्पियन सी से बॉर्डर करता है। North of the mountainous Iranian plateau, इसकी सदर्न साइड में ईरान आता है, ईरान का जो नॉर्थर्न साइड में ईरानियन प्लेटू है, तो ईरानियन प्लेटू भी कैस्पियन सी के साथ बॉर्डर शेयर करता है। It covers three lakh seventy one thousand kilometre square excluding the highly saline lagoon of Garabogazköl. तो बेसिकली इसकी पूरी एरिया जो है three lakh seventy one thousand kilometre square है।
ये जो एक लगून आ रहा है, एक ये जो एरिया है ना दोस्तों, ये कैस्पियन सी का पार्ट है, इसका नाम है गरा बोजास्कोल। ये एरिया को अगर एक्सक्लूड करोगे तो पूरा कैस्पियन सी का एरिया जो है three lakh seventy one thousand kilometre square है, राइट। अब it has a salinity of approximately 1.2%, मतलब इसकी सॉल्ट कंटेंट की बात हो रही है, 1.2% इसकी सॉल्ट कंटेंट है। It is bounded by Kazakhstan, Russia, Azerbaijan, Iran and Turkmenistan. इसके बारे में हम अच्छी तरह आने वाले स्लाइड्स में डिस्कस करेंगे और ये भी बताएंगे ये सबको याद रखने का टिप्स एंड ट्रिप्स क्या है। अब आ रहा है दोस्तों border countries. Examination point of view में सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है बॉर्डर कंट्रीज। वैसे मैंने आपको बताया था कि बॉर्डर कंट्रीज में जो इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल रीजन है जो कैस्पियन सी के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है वो क्या-क्या था, और एक बार बता देता हूं। कजाकिस्तान एंड तुर्कमेनिस्तान जो सेंट्रल एशिया में आता है, इसके जो स्टेपी है, स्टेपी, स्टेपी क्या है दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा, ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा, अनफॉरेस्टेड ग्रासलैंड्स, ठीक है, अनफॉरेस्टेड ग्रासलैंड्स को स्टेपी बोलते हैं। आप रिलेट कर सकते हो सवन्ना से, प्रेरी से, ठीक है, इस तरह स्टेपी भी है सेंट्रल एशिया में। ईरान, ईरान इधर आ गया, ईरान का प्लेट्यू आता है, ठीक है, ईरान का प्लेट्यू। रशिया का फर्टाइल प्लेन्स आता है, मतलब कैस्पियन सी के साथ जो शेयर कर रहा है ना एरियाज को, रशिया का फर्टाइल प्लेन्स है। तो इस तरह रीजन्स मैंने आपको बता दिया, वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब आपको याद रखना है बॉर्डर कंट्रीज क्या क्या है। देखो दोस्तों, Kazakhstan, Russia, Azerbaijan, Iran, Turkmenistan. एक शॉर्ट फॉर्म आप बना सकते हो जैसे krait, K R A I T, krait. Krait का और एक मतलब है दोस्तों, एक टाइप ऑफ स्नेक है ये, सांप, ठीक है, इंडिया में कॉमनली दिखता है कॉमन क्रेट करके एक सांप, तो वही आप याद रखिए krait, Caspian Sea krait, right. तो K for Kazakhstan, R for Russia, A for Azerbaijan, I for Iran and T for Turkmenistan. बहुत ईजी है दोस्तों, पांच ही कंट्री है, तो आप इस तरह याद रख सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं Caspian Sea. The Caspian Sea lies within a land depression. It is actually the lowest natural point in Eurasia. Surface is about 21 meter below mean sea level. तो दोस्तों कैस्पियन सी जो है ना दोस्तों, लैंडों के बीच में एक नीचे वाला एरिया है। मेरा मतलब है मीन सी लेवल से आप बात करोगे ना, मान लो ये सी लेवल है, सी लेवल से 21 मीटर नीचे है कैस्पियन सी, मतलब कुछ लैंडों के बीच में एक बहुत ही लोवेस्ट पॉइंट है। European continent and Asian continent को मिलाओगे यूरेशिया, यूरेशिया का सबसे लोवेस्ट नेचुरल पॉइंट बोला जाता है कैस्पियन सी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। The sea is completely isolated, there is no connection to other oceans. कोई और ओशन से इसका कोई कनेक्शन नहीं है, मैंने आपको मैप में बताया था।
Main feeder is Volga river. Other inflows are Ural river, Kura and Terek river. तो सबसे बड़ा 80% ऑफ Caspian Sea का जो इनफ्लो है ना वो वोल्गा रिवर से है। वोल्गा रिवर यूरोप का सबसे बड़ा रिवर है। वोल्गा रिवर के बारे में अगला स्लाइड में मैं आपको बताऊंगा detailedly. There is no discharge by any river, water leaves the sea only by evaporation. Caspian Sea से पानी बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है, जितना पानी जाता है वो इवापोरेशन के थ्रू जाता है। Caspian Sea is also known as the source for beluga caviar which comes from the critically endangered beluga sturgeon. देखो दोस्तों, ये जो फोटो में आपको दिख रहा है ये है बेलुगा स्टर्जियन, एक फिश है बेसिकली। तो इसके जो अंडा है ना इसको कैवियर बोलते हैं। वैसे फिशों के जो अंडा है जो खाते हैं लोग, कुछ लोग खाते हैं, इसको कैवियर बोलते हैं। फूड का नाम है कैवियर। तो बेलुगा कैवियर एक एक्सपेंसिव फूड आइटम है उस एरिया में। तो इसकी सोर्स है Caspian Sea. Caspian Sea में जो फिश की अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। Sea is also known for its abundance of energy resources. अब आ गया सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, सी में एनर्जी रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा है। Oil and natural gas reserves in offshore fields and onshore on the coast of the sea. All states of the Caspian exploit the reserves in cooperation with international oil companies. अब आ गया बात, पैसे वाली बात आ गया दोस्तों। Caspian Sea में ऑयल एंड नेचुरल गैस का रिजर्व्स है, इसलिए ये जो पांचों कंट्री लड़ते रहते हैं, ये हमारा है वो तुम्हारा है, इस तरह। इसके बारे में भी बात करेंगे आने वाले स्लाइड्स में। But much of the offshore oil and natural gas resources in the Caspian Sea have not been tapped, as there are conflicts between five bordering states over where to dem-, demarcate the maritime borders and how to split up the energy resources. तो पांचों कंट्रीज के बीच में डिमार्केशन की बात चल रही है, ये हमारा है, ये तुम्हारा है, इस तरह की। इसके बारे में देखेंगे हम। वैसे सारे एरियाज में जहाँ भी नेचुरल या ऑयल एंड नेचुरल गैस के रिसर्व्स दिखे हैं ना दोस्तों, इसके बॉर्डरिंग कंट्रीज हमेशा लड़ते ही रहते हैं। अब दोस्तों वोल्गा रिवर, इसके बारे में देख लेते हैं। ये सबसे बड़ा इनफ्लो है Caspian Sea में। 80% ऑफ द इनफ्लो वोल्गा रिवर से मैंने बताया था आपको। अब वोल्गा रिवर यूरोप का सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है। Flowing through central Russia to southern Russia and into the Caspian Sea, it has a length of 3,531 kilometer and a catchment area of 13,60,000 kilometer square. तो वोल्गा रिवर का साइज के बारे में आपको अंदाजा लग गया होगा। यूरोप का लार्जेस्ट रिवर है in terms of discharge and drainage basin. It is widely regarded as the national river of Russia. तो जैसे हमारा गंगा है वैसे रशिया का नेशनल रिवर है वोल्गा। हिस्टोरिकली भी इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है क्योंकि एक इंपॉर्टेंट मीटिंग प्लेस था पुराने यूरोप, यूरोपियन एंड एशियन सिविलाइजेशंस का। उस एरिया में जो सिविलाइजेशंस पाए गए थे उधर ये जो वोल्गा रिवर का हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है। वैसे हमारे इंडस रिवर की बात करें तो इंडस वैली सिविलाइजेशन, हड़प्पन सिविलाइजेशंस, इसी तरह बहुत सारे European and Asian civilisations historical importance देते हैं वोल्गा रिवर को। The river flows in Russia through forest, forest steppes and steppes. 9 of the 10 largest cities of Russia, including the nation's capital Moscow, are located in the Volga drainage basin. तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट सिटीज है वोल्गा ड्रेनेज बेसिन में। Some of the largest reservoirs In the world are located along the Volga. River has a symbolic meaning in Russian culture and is often referred. देखो वोल्गा रिवर को रशियन कल्चर में इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, मैंने बता दिया आपको। वैसे रशियन लैंग्वेज में देखो वोल्गा मतुष्का बोलते हैं, मतलब मदर वोल्गा भी बोलते हैं वोल्गा रिवर को। अगर आप वोल्गा रिवर की लोकेशन देखें तो आपको दिख रहा है वोल्गा रिवर। देखो दोस्तों रशिया है, इधर से आ रहा है एक रिबिन्स्क रिजर्वियर भी, जो एक बड़ा रिजर्वियर है वो भी आपको दिख रहा है। इधर से होते हुए फॉरेस्ट से, स्टेपी से, बहुत सारे लार्ज सिटी से होते हुए वोल्गा रिवर जो है कसा-, कैस्पियन सी में आके गिरता है, राइट। तो यह है वोल्गा रिवर, एक इंपॉर्टेंट रिवर है, इसलिए मैं आपको इसके बारे में बताया। अब दोस्तों आता है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, सी और lake. For 20 years Azerbaijan, Iran, Kazakhstan, Russia and Turkmenistan which surround it have disagreed over whether it is a lake और सी। इन पांचों बॉर्डरिंग कंट्रीज के बीच में इस तरह एक प्रॉब्लम रहा है, कैस्पियन को सी बनाना है या लेक बनाना है। Like many lakes it does not feed into an ocean. देखो ये कोई भी ओशन में डिस्चार्ज नहीं होता है, इसलिए इसको लेक बोल सकते हैं। पर इसकी साइज देखने के बाद जो 3,70,000 किलोमीटर स्क्वायर है दोस्तों, इस साइज में तो इसको सी भी बोल सकता है। The distinction is not merely semantic but has economic, military and political implications. देखा, इकोनॉमिक इंप्लीकेशंस है, मिलिट्री इंप्लीकेशंस है एंड पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस है इसके पीछे, इसको सी या लेक बनाने में वो क्या क्या है। Lake surfaces and beds are divided up equally by bordering countries. Seas are governed by UN's law of sea. अगर सी बनाने से एक इंटरनेशनल रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंडर आएगा ये यूएन's लॉ ऑफ सी में। Surface and bed are allotted nearer to shore according to the length of relevant coastline. तब जिसको सी बनाने से क्या होगा, इसकी जो पार्टीशन है ना वो इसी तरह, इसी तरह होगा, एक एक कंट्री का इतना नॉटिकल माइल्स तक अपना अपना इस तरह होगा, ठीक है। पर लेक बनाने से क्या, आपस में डिस्कस करके जो करना है कर सकते हो। When Iran and USSR were only two countries to border the Caspian, a series of bilateral treaties identified it as a lake and they divided equally. देखो दोस्तों 1991 में, 1991 तक यूएसएसआर था, तब तक only USSR and Iran share करते थे कैस्पियन सी को। तब उन्होंने एक लेक माना था और आपस में रिसोर्सेस है जो, जो भी है वो डिवाइड किए थे। पर 1991 के बाद क्या हुआ, यूएसएसआर डिवाइड हो गया और आ गया ये सारे कंट्रीज, कौन सा, ये जो कजाकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, ये सब कंट्रीज आ गए। अब क्या हो गया, प्रॉब्लम हो गया, सारे बोला हमें भी चाहिए। Iran which has a short Caspian coast still prefers this idea. देखो दोस्तों अगर इसको सी बनाएगा ना तो प्रॉब्लम क्या है ना, जो इस सी को मैक्सिमम शेयर कर रहे हैं, मतलब मैक्सिमम कोस्ट लाइन किसके पास है उसको ज्यादा मिल जाएगा। वैसे देखने से देखो आप मैप देखने से आपको ये पता चल जाएगा, मैं आपको मैप दिखा देता हूं। ये देखो अगर इसी तरह होगा आपको ईरान के पास इतना नहीं है जितना तुर्कमेनिस्तान के पास है, जितना कजाकिस्तान के पास है। देखो कजाकिस्तान के पास सबसे ज्यादा कोस्टल लाइन है, जो आप दिख रहे हो ना, आपको इतना सा दिख रहे हो आपको, तो कजाकिस्तान को सी बनाने से सबसे ज्यादा फायदा होगा। और ईरान जो है, जो 1991 से पहले ईरान एंड रशिया जो शेयर करते थे उनके लिए बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा ये, है कि नहीं। तो Iran which has a short Caspian coast still prefers this idea. मतलब ईरान ये चाहता है, सॉरी, ईरान ये चाहता है कि इसको लेक बनाए और डिवाइड किया जाए आपस में, कोई इंटरनेशनल लॉ एंड रेगुलेशंस नहीं चाहिए। पर Kazakhstan which has the longest shore on the Caspian is among the countries that prefer to call it a sea. Kazakhstan तो चाहिए ही, कजाकिस्तान को सी बनाने से फायदा है क्योंकि सबसे ज्यादा कोस्ट लाइन जो है कजाकिस्तान के पास है, राइट दोस्तों। अब आप समझ गए, समझ गए आप लोग इसको सी बनाने में या लेक बनाने में प्रॉब्लम। अब दोस्तों finally legal status has been complicated. तो दोस्तों मैंने आपको बताया इसको लेक डिक्लेयर करने में या सी डिक्लेयर करने में प्रॉब्लम्स तो है। तो रिसेंटली 20 साल के बाद, मतलब 1991 से प्रॉब्लम तो चल रहा है ना, तो ये पाँचों कंट्रीज के नेताओं ने मिलकर एक डिसीजन लिया इसको लेक बनाना है या सी बनाना है। फाइनली ये डिसीजन लिया कि इसको नेदर लेक नॉर सी माना जाएगा, मतलब ना ये सी है ना ये लेक है, क्योंकि अगर सी डिक्लेयर करेगा तो इंटरनेशनल लॉज आ जाएगा, फिर रूल्स एंड रेगुलेशंस आ जाएगा, कुछ कंट्रीज के लिए प्रॉब्लम हो जाएगा। लेक डिक्लेयर करने से भी और कुछ कंट्रीज को प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इसको ऐसा बताया गया कि इसको लेक ना सी, इसका नाम कैस्पियन सी ही रहेगा, इसीलिए लिखा है despite its name it determines the Caspian is neither lake nor sea. पर इसके बावजूद और एक क्लॉज है उसमें, surface is to be treated as a sea which states granted jurisdiction over 50 nautical miles. इसको सी ही मान रहने दो, मतलब जैसे सारे कंट्रीज को 50 नॉटिकल माइल्स तक, ठीक है, मान लो ये सब कंट्रीज है, ये कैस्पियन सी है, सबको 15 50 नॉटिकल माइल्स तक कंट्रोल होगा। इसी तरह एक डिसीजन लिया गया, पर इसको सी करके इंटरनेशनल डिक्लेयर नहीं किया या लेक करके डिक्लेयर नहीं किया, ऐसे ही रहने दो, हम आपस में 15-15 नॉटिकल माइल्स का अथॉरिटी बना के रखेंगे, राइट दोस्तों। तो दोस्तों कैस्पियन सी के बारे में छोटा सा एक वीडियो था। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बॉर्डर कंट्रीज़ के बारे में, कंट्रीज़ में जो रीजन उसके बारे में, रिवर्स के बारे में और छोटे-मोटे जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको प्रोवाइड किया कैस्पियन सी और लेक है, ये सब के बारे में थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा। तो इसी तरह और भी एरियाज हम कवर करेंगे, आपके मैप नॉलेज को हम एकदम परफेक्ट करेंगे। UPSC Prelims ज़्यादा दूर नहीं है दोस्तों, तो हमारे साथ जुड़े रहिए, इसी तरह वीडियोस हम लेके आया करेंगे। So thank you for watching. अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.